हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम NITU KOHLI है और आज आपका फिर से welcome है मेरे चैनल NITU KOHLI ACADEMY में। और आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताने वाली हूँ टेम्परेरी NAIL PAINT और जेल NAIL पेंट्स में क्या डिफरेंस होता है। तो जैसे कि मेरे पास टेम्परेरी NAIL पेंट्स हैं, कुछ न्यू जेल ब्रांड की है और एलेटीन की, और इसके साथ ही मेरे पास जो है कुछ जेल पॉलिशेज़ हैं, आप देख सकते हैं। तो आज हम इनके बारे में बात करेंगे कि इनकी स्टेबिलिटी, इनकी लाइफ कितनी होती है और इनमें क्या-क्या डिफरेंस हैं और उन सब डिफरेंस का जो है बेस क्या है।
और सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोडक्ट एंड ब्रांड की। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि एक REGULAR NAIL PAINTS में जो है बहुत सारे ब्रांड्स आते हैं जो कि ईज़िली मार्केट में अवेलेबल होते हैं। आप किसी भी कॉस्मेटिक की शॉप में जाइए और वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। एवरी आपको जो है घर में वो प्रोडक्ट आपको मिल जाएगा REGULAR NAIL PAINT. बट अगर हम बात करें GEL POLISH की, तो GEL POLISH जो है इतना ईजिली मार्केट में अवेलेबल नहीं होती हैं और इसके लिए जो है आपके हर घर में भी अवेलेबल नहीं होती है, because इसके लिए जो है एप्लीकेशन के लिए आपको एक प्रॉपर एजुकेशन लेनी पड़ती है, आपको क्लासेस लेनी पड़ती हैं, क्योंकि इसका एप्लीकेशन का तरीका जो होता है बिल्कुल डिफरेंट होता है। सो ये जो है हमारी प्रोफेशनल रेंज में आ जाती है, तो इसलिए इसमें भी बहुत सारे ब्रांड्स आते हैं, बट ये ईज़िली नहीं मिलती आपको। और अगर हम बात करें इनकी शाइन और लुक के बारे में, तो ऑफ कोर्स जो टेम्परेरी NAIL PAINT लाइक जो नेचुरल REGULAR NAIL PAINT होती हैं आपकी, उनकी शाइन में और जेल NAIL POLISH की शाइन में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। Because जब आप उसे एप्लीकेशन करते हैं तभी आपको जो है, अगर आपका गलती से कहीं पे भी हाथ टच हो गया एक REGULAR NAIL PAINT अप्लाई करने के बाद, उसी टाइम उसका स्पॉट उसके ऊपर आ जाता है। बट जो हमारी GEL POLISH होती है उसकी शाइन इतनी अच्छी होती है, इतनी नेचुरल होती है कि आप उसको फील जब करते हैं तो ऐसे लगता है कि वो बिल्कुल नेचुरल नहीं है, कुछ एक्स्ट्रा आपने अप्लाई नहीं किया है। सो, मेरे अकॉर्डिंग जो है मैं प्रेफरेंस देती हूँ GEL POLISH को। इस
और अब बारी आती है इसकी एप्लीकेशन के बारे में जानने की। सो REGULAR NAIL PAINT जो है आप घर पे इजीली खुद ही अप्लाई कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, उसके कोई रूल्स नहीं होते हैं अप्लाई करने के लिए, और जस्ट उसको एप्लीकेशन के बाद आप उसको ड्राई करने का वेट कीजिए। बट प्रोफेशनल रेंज जो होती है उसका एप्लीकेशन का तरीका जो है बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि उसके लिए आपको एजुकेशन लेनी पड़ती है, ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। और अब अगर हम बात करें प्रोफेशनलिज्म की, ऑफ कोर्स ये जो है बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनली हम अगर यूज़ करने पे आए तो हम GEL POLISH को ही यूज़ करेंगे, because GEL POLISH जो है उसको शाइनिंग का, जैसे कि मैंने आपको बताया, डिफरेंस है, एप्लीकेशन का डिफरेंस है, और सबसे मेन बात उसको क्योर करने में जो है बहुत डिफरेंस होता है, क्योंकि रेगुलर NAIL PAINT को आपको क्योर नहीं करना पड़ता है एलईडी लैम्प में, बट जेल पॉलिशेस को आपको एलईडी लैम्प में क्योर करना पड़ता है। सो, जिसकी वजह से कि वो इंस्टेंट ड्राई हो जाती है और उसकी लुक जो है बहुत अच्छी आती है। सो, अब अगर हम बात करें हम इसके ड्यूरेशन की, यानी कि स्टेबिलिटी की, कि कितना टाइम स्टे करती है, सो नो डाउट जो टेम्परेरी NAIL पेंट्स होती हैं आपकी वन और टू डेज़ ही स्टे करती हैं, और जो जेल पॉलिशेस होती हैं वो स्टे करती है एटलीस्ट अ मंथ। जब तक आप उसे खुद रिमूव नहीं करते हैं वो तब तक रिमूव नहीं होती है। और इसके बाद अगर हम बात करें कि उसके जो यूजेस हैं और उसकी जो डिज़ाइनिंग पार्ट है अगर हम करने जाएं तो of course temporary nail paint में जो है आप इतने ज़्यादा डिज़ाइनिंग क्रिएट नहीं कर सकते हैं जितने ज़्यादा डिज़ाइनिंग्स जो हैं आप जेल पॉलिशेज़ में और प्रोफेशनल रेंज में ट्राई कर सकते हैं। और टेम्परेरी NAIL PAINT में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि अगर आप डिज़ाइनिंग स्टे करना भी चाहें तब भी वो इतना ज़्यादा स्टे नहीं कर पाते दो या तीन दिन से ज़्यादा, बट जेल पॉलिशेज़ का स्टे जो है एटलीस्ट अ मंथ आराम से रहता है। इसके साथ ही अगर हम बात करें साइड इफ़ेक्ट की और इको फ्रेंडली की, तो मैं सिर्फ एक ही बात कहना चाहूँगी कि जो रेगुलर NAIL पेंट्स हैं शायद आपको उससे चांस हो सकता है आपको फंगल इन्फेक्शन का या कोई ना कोई प्रॉब्लम होने का, साइड इफ़ेक्ट होने का, बट जेल पॉलिशेज़ जो हैं इतनी प्रोफेशनल रेंज होती है, उसको करने का एप्लीकेशन का तरीका इतना अच्छा होता है, इतना प्रोफेशनल होता है कि जिसकी वजह से आपको कोई साइड इफ़ेक्ट आने का कोई चांस ही नहीं रहता है। So definitely no doubt gel polishes जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती हैं, स्टेबिलिटी अच्छी होती है, कलर्स के आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं और डिज़ाइनिंग के बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जब चाहे जैसा चाहे आप डिज़ाइन उसमें क्रिएट कर सकते हैं। सो, अब अगर हम बात करें इसकी चार्जेस की, यानी कि कॉस्टिंग की, सो, हमारे पास जो है लाइक हमारी मार्केट में जो रेंज स्टार्ट हो जाती है टेम्परेरी NAIL पेंट्स की, लोकल मार्केट में टेन रुपीज़ से स्टार्ट हो जाती है इंडियन करेंसी के अकॉर्डिंग, और मैक्सिमम रेंज जो है जाती है पच्चीस सौ तीन हज़ार तक की। बट जो प्रोफेशनल रेंज है जेल पॉलिशेस की, उसकी स्टार्टिंग ही होती है स्टार्टिंग कम से कम फाइव हंड्रेड रुपीज़ से, और उसका एंड होता है फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड तक का भी। और इसके बाद अगर हम बात करें रिमूवल की, तो टेम्परेरी NAIL PAINT को रिमूव करना बहुत ही ईजी रहता है नो डाउट, क्योंकि आपके पास सिर्फ उसके लिए जो है घर पे एसीटोन फ्री होना चाहिए। अगर आपके पास एसीटोन फ्री है आप इजीली उसे वाइप ऑफ कर सकते हैं। बट जो प्रोफेशनल रेंज होती है जेल पॉलिशेज़, उसके लिए आपको जो है या तो आपके पास बफर होना चाहिए, या तो आपको स्पेशली NAIL स्टूडियो में जाना पड़ता है, या आपके पास जो है प्रोफेशनल रेंज ड्रिल होनी चाहिए उसे रिमूवल के लिए। सो, उसका जो प्रोसेस होता है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है रिमूवल का, उसके लिए भी आपको जो है जानने के लिए प्रॉपर क्लासेस लेनी पड़ती हैं।
सो आई होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी। प्लीज़ Subscribe करना मत भूलना। हाँ, लाइक और कमेंट ज़रूर देना। थैंक यू गाइज़, और शेयर भी कर देना अगर अच्छी ज़्यादा लगे तो। Okay guys, bye.